नमस्कार, मैं Abhay Kumar, इतिहास विभाग, D.A.V स्नातकोत्तर महाविद्यालय Siwan. आज हम लोग M.A. 4th Semester के अंतर्गत जो दूसरा पेपर है यानी एम चार सौ दो सी, उसके अंतर्गत आदिवासी आंदोलनों की प्रमुख विशेषताओं पर चर्चा करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना के साथ ही भारत के अलग-अलग जगहों पर विभिन्न आदिवासी समुदायों के द्वारा ब्रिटिश साम्राज्यवाद का विरोध प्रकट किया, हिंसात्मक आंदोलन उनके खिलाफ हुए और इसमें जो ब्रिटिश साम्राज्य के प्रतीक थे और ब्रिटिश साम्राज्य के द्वारा जो संरचनात्मक परिवर्तन लाए गए थे उसके खिलाफ एक विद्रोह था, यानी थाना, कचहरी और जो महाजन जो इनके जमीनों को बेदखल करने की भी प्रक्रिया चला रहे थे उनके खिलाफ एक विद्रोह था। यदि हम आ, संथाल विद्रोह, कोल विद्रोह, मुंडा विद्रोह, इन सब का आकलन करें तो उनमें एक खास विशेषताएं नजर आती हैं जिनमें लगभग बहुत सारी समानताएं देखने को मिलती हैं। हम इन्हीं समानताओं पर आज हम चर्चा करेंगे जिसके द्वारा यह स्पष्ट होगा कि भारत में आदिवासी आंदोलनों की क्या विशेषताएं रही हैं। लेकिन इसके साथ ही भारत में आदिवासी आंदोलनों की और किसान आंदोलनों में भी बहुत सारी समानताएं मिलती हैं, कुछ उनमें असमानताएं भी हैं। इसके अलावा जो राजे रजवाड़े, जो पारंपरिक अभिजात वर्ग था, उन्होंने भी ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ विद्रोह किया। तो एक तुलनात्मक अध्ययन भी साथ में साथ हमारे इस व्याख्यान में चलता रहेगा ताकि हम आदिवासी आंदोलनों की विशेषताओं को और अधिक स्पष्ट ढंग से समझ सकें। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो भारत में अंग्रेजी शासन या ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ जो जन विद्रोह हुए, जिसमें आदिवासी आंदोलनों की का एक प्रमुख स्थान है, उन्होंने अपने शोषण के जो प्रतीक थे उस पर सबसे अधिक आक्रमण किया। वो चाहे प्रशासनिक केंद्र हो जैसे थाना कचहरी हो या महाजन जो ब्रिटिश साम्राज्य के द्वारा आर्थिक क्षेत्र में जो संरचनात्मक परिवर्तन लाए गए थे उसके द्वारा महाजनों की दखलंदाजी आदिवासी समूहों में बढ़ गई थी और इन्हें आदिवासी अपना शोषण का प्रतीक मानते थे। इसके अलावा उन्होंने आदिवासियों के अधिकारों, उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा पर भी आघात किया था और आदिवासियों ने अपने शोषण को स्वीकार न करते हुए अंग्रेजी सत्ता और उसके प्रतीक चिन्हों का विरोध किया और यह विरोध कई एक जगहों पर हिंसात्मक तौर पर भी प्रकट होता है। इसी अर्थ में जब अंग्रेजों, अंग्रेज प्रशासनिक पदाधिकारियों जैसे थाना और कचहरी के सहयोग से महाजनों ने जब आदिवासियों के भूमि संबंधी अधिकार छीनने का प्रयास किया तो उनके खिलाफ यह विद्रोह प्रकट होता है।
इसके साथ ही जो दूसरा प्रमुख विशेषता है वो भी आर्थिक कारणों से जुड़ा हुआ है। जैसे अंग्रेजी शासन द्वारा निर्धारित भूमि कर और जमींदारों की बढ़ती हुई अनुचित मांगे, महाजनों के ब्याज और किसानों की गरीबी और आदिवासियों के आर्थिक संकट ने उनके आर्थिक शोषण को और भयंकर बना दिया और इन्हीं सब दबावों से छुटकारा पाने के लिए आदिवासियों ने अपना विरोध प्रकट किया। तीसरा जो इनकी प्रमुख विशेषता है कि वे अपने समुदाय, समाज और क्षेत्र में शोषण और बाहरी प्रभाव को समाप्त कर पूर्ण स्थापित व्यवस्था जो उनकी पारंपरिक ढंग से चली आ रही थी उसको वो फिर से स्थापित करना चाहते थे। अधिकांश आदिवासी विद्रोहों में किसी मूलभूत परिवर्तन की कल्पना नहीं गई। जहां एक ओर वे अपनी जमीनों से जुड़ना चाहते थे, अपनी पारंपरिक जो भूमि स्वामित्व की जो प्रणाली है उसको सुरक्षित रखना चाहते थे, वहीं दूसरी ओर जो बाहर से लोग आकर के मैदानों से आकर के जो बसे हुए थे, खास करके व्यापारी और महाजन, उनको वे बाहर निकालने का प्रयास कर रहे थे। इसी के साथ साथ कुछ जन विद्रोहों में सुधारवादी प्रवृत्तियां भी देखी गई हैं, खासतौर से संथाल विद्रोह और ताना भगत के विद्रोह में। और यह खासकर हम देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के पश्चात जब भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का विकास हो रहा है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के पश्चात राष्ट्रीय आंदोलन का आधार बढ़ रहा है, तब आदिवासी आंदोलनों के अंतर्गत भी हम राष्ट्रीय आंदोलन के चरित्र को या राष्ट्रीय आंदोलन की समझ को विकसित होते हुए देख सकते हैं और इसका सबसे बड़ा उदाहरण ताना भगत के आंदोलन में देखा जा सकता है। यानी अठारह सौ सत्तावन से के पहले जो भी आदिवासी आंदोलन हुए, जन विद्रोह हुए, उनका नेतृत्व स्थानीय वर्गों ने ही किया था। उनका जो मांगे थी वो स्थानीय मांगों से जुड़ी हुई थी, चाहे वो कोल आंदोलन हो, भूमि का, भूमिज लोगों का आंदोलन हो, संताल विद्रोह का आंदोलन हो। इन विद्रोहों में उन्हीं आदिवासी समुदायों से नेता उभर कर सामने आए थे और माना जा सकता है कि उनकी जो लड़ाइयां थी वो हिंसात्मक होते हुए भी पारंपरिक हथियारों के द्वारा ही लड़े गए थे और उन्होंने अपने विद्रोह को प्रकट करने के लिए हिंसा और लूटमार का प्रयोग व्यापक स्तर पर किया था, क्योंकि हम यह देख सकते हैं कि उनमें जो ब्रिटिश साम्राज्य के द्वारा राजनीतिक सुविधाएं दी दी जा रही थी या कह सकते हैं कि जो पॉलिटिकल स्पेस दिए जा रहे थे, आदिवासी समुदायों तक वह अभी तक नहीं पहुंचा था। इसलिए रंजीत गुहा जैसे इतिहासकार भी मानते हैं कि इनका जो विरोध का तरीका था वह एक प्राथमिक विद्रोह के तरीके के तौर पर हम दे, देख सकते हैं जो प्राथमिक समुदायों में, प्राइमेटिव कम्युनिटीज में होता है।
और शोषण करने वाले जो भारतीय पदाधिकारी हों, अंग्रेज पदाधिकारी हों या महाजन हों, व्यापारी हों, इन सब के विरुद्ध हिंसात्मक प्रयोग इनके आंदोलन की एक प्रमुख विशेषता मानी जा सकती है। और हिंसा का व्यापक स्तर पर इस्तेमाल हम देखते हैं कि सिद्धू कान्हू के संथाल विद्रोह और बिरसा मुंडा के द्वारा जो चलाया गया था मुंडा आंदोलन, उसमें हम व्यापक तौर पर इन हिंसात्मक आंदोलनों को घटित होते हुए देख सकते हैं। यह भी सत्य है कि थाना और कचहरी के द्वारा उन्हें कभी भी न्याय नहीं मिला, यहाँ तक कि पुलिस ने झूठे आरोप में उन्हें बंदी बनाने की चेष्टा की। तो वास्तविक ज्ञान होने पर उन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर दरोगा और उनके साथियों की हत्या भी करने की घटनाएं हमें मिलती हैं। और इसी तरह महाजनों की भी हत्याएं की गई और उन व्यक्तियों को मौत के घाट उतारा गया जिन पर उन्हें संदेह था कि वे सत्ता का साथ दे रहे हैं, यानी उनके जो शोषक हैं उनका साथ दे रहे हैं। आदिवासी विद्रोहियों ने लूट के सामान को या तो परस्पर बांट लिया या उसे नष्ट कर दिया। महाजनों के बही खातों और सरकारी इमारतों को नष्ट किया गया। इस प्रकार हिंसा का इस्तेमाल खुलेआम किया गया और लूटमार के माध्यम से विद्रोहियों ने शोषित वर्गों के असंतोष को प्रकट करने के साथ साथ उन्हें सामाजिक न्याय दिलवाने का भी प्रयास किया। इन्हीं प्रयासों को एरिक हॉब्सबॉम ने सोशल बैंडेट्री यानी सामाजिक डकैती से संबंधित विचारधारा का सिद्धांत प्रतिपादन किया था, जिसमें इन आदिवासी विद्रोहों के इन्हीं सब पहलुओं पर पहलुओं पर विचार विमर्श किया गया था। इसके साथ ही हम पाते हैं कि इन जन विद्रोहों के दौरान यानी आदिवासी संप्रदायों के द्वारा जो समुदायों के द्वारा जो विरोध किए गए, उनमें धर्म का और धार्मिक प्रतीकों का व्यापक प्रयोग किया गया और इस संबंध में उनकी कई एक विशेषताएं देखी जा सकती हैं। जैसे ईसाई धर्म के खिलाफ उत्पन्न आक्रोश ने इनमें अंग्रेजी शासन के खिलाफ भी नफरत पैदा की। अनेक आदिवासी आंदोलन के नेताओं ने अपने आप को मसीहा घोषित करते हुए अनुयायियों अपने अनुयायियों को, अपने समर्थकों को आश्वासन दिया कि वे इस पृथ्वी पर ऐसे समाज और राज्य का निर्माण करेंगे जहां उन्हें अधिकार मिलेगा। उन्होंने यह भी घोषणा की कि स्वयं ईश्वर ने उन्हें शोषितों का, यानी अपने संप्रदाय के, अपने समुदाय के जो शोषित हैं उनका नेतृत्व करने के लिए कहा है और उनके आदेशों को एक डिवाइन ब्लेसिंग्स यानी ईश्वरीय कृपा प्राप्त है। और इस प्रकार के आंदोलन अधिकांश आदिवासी समुदायों में दे, देखे जा सकते हैं, चाहे वो कोल विद्रोह हो, संथाल हो या बिरसा मुंडा। जैसे बिरसा मुंडा को भगवान की भी उपाधि उनके समुदाय के लोगों ने दी थी और उन्हें उन्हें माना था कि बिरसा भगवान के आशीर्वाद से उनको कोई भी हानि नहीं पहुंचेगा और अंग्रेजों की पराजय होगी।
इसी के साथ ही धार्मिक तौर पर हम देखते हैं कि संथाल, जैसे कि संथाल विद्रोह में अनेक निर्दोष स्त्रियों को चुड़ैल घोषित करके उनकी हत्या कर दी गई, जहां शोषक और शोषित वर्ग के धर्म में अंतर पाया गया, यानी जहां पर जो शोषित वर्ग था अपने शोषक वर्ग के धर्म में अंतर को पाते हुए विद्रोह के दौरान व्यापक धार्मिक हिंसा का इस्तेमाल हुआ। और इस संदर्भ में हम देख सकते हैं खास करके मोपला विद्रोह में, जहां मुस्लिम किसानों ने हिंदू जमींदारों और महाजनों की हत्या की और अपने इस कार्य को उन्होंने सही माना। अगली विशेषता के तौर पर हम देख सकते हैं कि अत्याचारों के खिलाफ जब उन्होंने आवाज उठाई और विद्रोह ये सहज नहीं उत्पन्न हुए, तो शक्तिशाली शासकों के खिलाफ विद्रोह शुरू करने से पहले उन्होंने तैयारी भी किया। ऐसा नहीं है कि जनसाधारण या आदिवासी समुदायों के द्वारा जो विद्रोह किए वो वे यका, यकायक अचानक उठ खड़े हुए। यद्यपि इतिहासकारों ने उन्हें स्वतः स्फूर्त आंदोलन के तौर पर देखा है, लेकिन जब हम उनका गहन विश्लेषण करेंगे तो पाएंगे कि अपने शक्तिशाली शोषकों के खिलाफ विद्रोह शुरू करने से पहले उन्होंने व्यापक तैयारी की थी और विद्रोह के दौरान संगठन और एकता पर भी ध्यान दिया जाएगा। यद्यपि हमें व्यापक स्रोत अभी तक नहीं प्राप्त हुए हैं जहां आदिवासी समुदायों ने किस तरह से तैयारी की, लेकिन जब हम उनके हमले के तरीकों को देखते हैं, उनके आपस में जो संवाद होते हैं, तो हम पाते हैं कि निश्चित तौर पर एक व्यापक तैयारी की गई थी। जैसे कि विचारधारा के, धार्मिक विचारधारा के तौर पर भी तैयारी की बात, बिरसा को भगवान मानते हुए अपने उलगुलन आंदोलन में इस पर चर्चा की गई थी। तो हम मान सकते हैं कि उन्होंने अपने विरोध को प्रकट करने के लिए व्यापक तैयारी भी किया था। इस प्रकार इन बातों से यह स्पष्ट होता है कि अंग्रेजी शासन के दौरान जो आदिवासी संप्रदाय हुए उनकी पास विद्रोह करने के तरीके प्राइमेटिव तौर पर थे, आदिम युग के तौर पर थे, तीर थे, तीर धनुष से वे हमले किया करते थे। इसके अलावा जब बाद के हम आदिवासी आंदोलनों पर नजर डालते हैं तो उनमें कुछ सुधारवादी प्रवृत्तियां भी दिखाई देती हैं, जैसे कि शराबबंदी या प्रोहिबिशन का भी ताना भगत के आंदोलन में ये दिखाई देता है। लेकिन जो सबसे मूलभूत बात है वह है कि इन आदिवासी आंदोलनों में अपने फिर से पुराने युग को स्थापित करने की एक तीव्र आकांक्षा दिखाई पड़ती है। और यह ये भी ये ऐसी आकांक्षा, चाहे वो बंगाल हो, बिहार हो, मध्य प्रदेश, मध्य भारत हो, पश्चिमी भारत हो या दक्षिण भारत के जो भी जन आंदोलन, आदिवासी आंदोलन हो, उन सब में ये दिखाई पड़ती है। और इन्हीं विशेषताओं को हम समझ करके आदिवासी आंदोलनों को समझ सकते हैं। धन्यवाद।